इसे बात को सावन में बस इतनी करें आज सावन का दूसरा सुम्बार है पास सुम्बार का आपको इसमर्ण मालूम होगा सावन के कई बार चार सुम्बार पढ़ जाते हैं कई बार पास सुम्बार पढ़ जाते हैं पास सुमबार का आप लोगों के आप लोगों ने तो सुन रखा होगा ना पास सुमबार की महिमा क्या है सावन के महिने के पास सुमबार की महिमा क्या होती है तो कहा अगर पास सुमबार सावन के महिने में पड़ जाते हैं तो शुपंचायत का पूरा पुन्य एक शंकर पर जल चणाने से पूरा फल पराप्त हो जाता है श्रावन का पहला सुंबार होता है शिव तत्व का श्रावन का दूसरा सुंबार होता है देवी तत्व का मा दुर्गा मा भवानी आप लोगोंने श्यू पंचायद श्यू महा पुरान की कथा पहले बाची आप लोगोंने सुनी होगी उसमें श्यू पंचायद का वंडन कर रहा था पाच देव शंकर भगवान स्वयम पंच देव में प्रथमता प्राप्त करकर बेटते हैं मदुर्गा भगवान नरेन श्यू पंचायद में भगवान बास कर देव और स्वयम भगवान शिव के सुन्दर आनंद धारण करने वाले श्री गणेश्यू पंचायद में अब प्रथम में शिव दुरगा नारायन वासकर देव गणेश्जी ये सब भगवान शिव के पंचायद के अंतरगत विराजमान होते हैं और ये पांचो सुम्वार का फल हमें प्रदान करते हैं पांच एक एक सुम्वार की महत्वता है एक सुम्वार का क्रम है कई माताय अस क्रम को धारण भी करती हैं ऐसा नहीं कि कई माताय नहीं करती है सबका अपना नियाम होता है कोई श्यू मंदिर में जाता है तो एक चावल का दाना शिव जी को समरपित करता है कोई मंदर जाता है तो एक पुष्प शिवजी को समर्पित करता है कोई मंदर जाता है तो एक बेलपत्र शिवजी को समर्पित करता है कोई मंदर जाता है तो जल समर्पित करता है सबका अपना अपना भावे